नमस्कार दोस्तों, Electrical Question Adda में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश सरकार के अंतर्गत आने वाले ऐसे विभिन्न डिपार्टमेंट जिसमें काफ़ी लंबे समय से काफ़ी ज़्यादा पद कनिष्ठ अभियंता और उपयंत्री के पद खाली डले हुए हैं, उन्हीं के नंबर्स के बारे में बहुत सारे अखबार में तथ्य प्रकाशित हुए हैं, उन्हीं के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। जैसा इस खबर में प्रकाशित हुआ है कि पाँच विभागों के उपयंत्री के लगभग 1955 पद अभी रिक्त हैं जिनकी भर्ती होनी है। कैबिनेट ने प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और इसमें पहले तीन साल तक जो प्रोविज़न पीरियड रहेगा उसमें एक निश्चित अमाउंट आपको दिया जाएगा। तो ये तो कुछ व्यापम की वैकेंसी है, यहाँ जैसे लिखा हुआ है 576 लगभग सहायक यंत्री के पद रिक्त हैं और 1955 जो पद हैं वो उपयंत्री के हैं। ये विभिन्न डिपार्टमेंट जैसे कि आपका लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी हुआ और नगरीय सेवा विकास एवं आवास में, पंचायत एवं ग्रामीण विकास, जो काफ़ी हमारे इसमें उपयंत्री के लिए आपने देखा होगा कि अधिकांश जी लोग इसी डिपार्टमेंट में जो सिविल से रहते हैं वो यहीं जाने की कोशिश करते हैं। और सात सौ छियालीस जल संसाधन विभाग में ये पद रिक्त हैं, तो इनकी वैकेंसी जल्द ही आपको देखने को मिलेंगी। और इसका जो रिक्रूटमेंट होगा वो व्यापम के थ्रू होगा और इसका पैटर्न जो रहता है वो दोस्तों थोड़ा सा अलग रहता है, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी और इसको अभी हम देखेंगे कि इसका पैटर्न क्या रहता है। इसी के एक पार्ट में आपको दिखाई पड़ रहा है कि बिजली कंपनी के 300 कनिष्ठ यंत्री के भर्ती भी करने वाली है। और ये दोस्तों इसका पैटर्न, ये एमपी ऑनलाइन के थ्रू ये पेपर होता है और इसका पैटर्न थोड़ा सा अलग रहता है। ये हमारे ऊर्जा सचिव या ऊर्जा मंत्रालय के अंतर्गत ये वैकेंसीज आती हैं, जबकि ये हमारा यहाँ पर राज्य सरकार ने इसको प्रस्ताव को पारित किया है। और यहाँ पर प्रमुख सचिव जो रहते हैं ऊर्जा के, वो इस वैकेंसी को निकालते हैं और इसमें भी अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिल रही है। जैसा यहाँ शो हो रहा है कि आपका थ्री हंड्रेड JE की वैकेंसी आने वाली है, पर दोस्तों अलग-अलग टाइम पर इसमें यदि हम इनका सम देखेंगे तो 300 से ज़्यादा ही वैकेंसी हमें देखने को मिलेगी। इसमें असिस्टेंट इंजीनियर जो रहेंगे MPEB के, उसकी भी वैकेंसी है जिसके बारे में यहाँ पर नहीं लिखा है, उसको मैं नेक्स्ट उसमें पार्ट में दिखाने वाला हूँ कि उसमें भी बहुत सारी वैकेंसी जो है हमारी AE की वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा खाली है। तो हम एक मोटा हिसाब यहाँ पर लेके चलें तो sub engineer की लगभग 1955 vacancy के जो यहाँ पर बताया गया है रिक्त हैं, तो इसमें 1955 तो नहीं आएँगी, थोड़ा सा कम हो सकता है वो उतनी vacancy आएँगी। पर यहाँ पर जो प्रोविज़न पीरियड रहेगा वो आपका तीन साल के लिए रहने वाला है। तीन साल के बाद ही आपको आपका डीए हुआ, एचआरए हुआ और भी जो अलाउंसेस होंगे वो सभी आपको यहाँ पर मिलेंगे। पर तीन साल के दौरान आपको एक प्रोविज़न पीरियड में इस तीन साल के दौरान आपको एक स्टाइपेंड मिलेगा जो एक निश्चित अमाउंट होगा, उसमें कुछ चेंजेस नहीं आएंगे तीन साल तक। उसके बाद आपका जो तीन साल के बाद जब आप रेगुलर होंगे उसके बाद अभी आपको सभी भत्ते उसमें मिला करेंगे। असिस्टेंट इंजीनियर की हम बात करें तो इसमें 576 पोस्ट के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो इसमें भी अलग अलग डिपार्टमेंट, जैसे कि ये ये जो असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी मैं यहाँ बता रहा हूँ, ये आपकी व्यापम सॉरी यहाँ पर इन डिपार्टमेंट की बात कर रहा हूँ मैं, लोक लोक निर्माण, जल संसाधन और ग्रामीण विकास और नगरीय एवं विकास एवं आवास के बारे में। ये MPEB की वैकेंसी नहीं है। तो लगभग 576, इसमें अधिकांश तो लगभग सिविल की होंगी। सिविल में ही काफ़ी ज़्यादा vacancy AE और JE के लिए, sub engineer के लिए आती हैं, जो हमारा व्यापम के थ्रू होता है। और इसमें जो इलेक्ट्रिकल का होता है उसमें मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए कॉमन रहता है और जो vacancy रहती हैं तो उसमें इलेक्ट्रिकल भी एलिजिबल होता है और मैकेनिकल वाले भी एलिजिबल होते हैं। और यहाँ हम M P E B J E की बात करें तो लगभग 300 vacancy यहाँ पर बता रहे हैं। इसमें दोस्तों ऐसा है कि आपको अब MPEB तो बचा नहीं है, इसके अंतर्गत तीन कंपनियां आती हैं, मध्य क्षेत्र, पूर्व क्षेत्र और पश्चिम क्षेत्र। मध्य क्षेत्र में आपके लगभग 15-16 जिले आते हैं, पूर्व क्षेत्र में भी ऐसी 16-17 जिले आते हैं। इस हिसाब से टोटल जो आपके बावन तिरपन जिले होते हैं एमपी के अंतर्गत, उनको सभी को इसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। तो ये जो vacancy यहाँ 300 हैं, ये सभी अलग अलग कंपनियों में आएंगी, यानी मध्य क्षेत्र में हो सकता है डेढ़ सौ आ जाए, सौ आ जाए, है ना, और पश्चिम क्षेत्र में भी उसी हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट होती रहेंगी। मतलब ये टोटल तीनों कंपनियों का मिला के तीन सौ पद की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ। तो इतनी vacancy यहाँ पर JE के लिए हो सकती हैं। तो इसका पैटर्न मैं अभी आपको बताऊंगा कि इसमें पैटर्न में क्या रहता है, इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं होती है, और इसमें सिलेक्शन के लिए आपको किन सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। यहाँ आप देख रहे होंगे एक और समाचार पत्र में इस खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया गया है। और जैसा कि आप यहाँ देख रहे होंगे कि यहाँ पर एक इशू के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि जैसा कि आपको पता होगा कि MPEB इसमें AE के अंतर्गत आपने देखा कि जब इसके में जो प्रक्रिया होती है इसमें 40% जो पद होते हैं उनको JE से प्रमोट करके भरा जाना होता है और 60% पद के लिए यहाँ पर जो AE का रिक्रूटमेंट किया जाना है वो इसके थ्रू, गेट के थ्रू होना चाहिए। पर दोस्तों हो क्या रहा है कि यहाँ पर जो 100% पद हैं उनको डायरेक्ट गेट के थ्रू यहाँ पर भरने की कोशिश की जा रही है। जैसे कि यहाँ पर JE का जो है नुकसान होने वाला है बहुत सारा। इनको करंट चार्ज तो दे दिया जाता है, इनके स्केल भी बढ़ा दिए जाते हैं, पर AE का जो यहाँ पर प्रमोट करके जो बनाने की प्रक्रिया थी वहाँ पर उनको प्रमोट नहीं किया जा रहा है। तो उस इशू के बारे में यहाँ पर बात की गई है। ऊर्जा विभाग सभी कनिष्ठ यंत्रियों जो कि 500 हैं कि सहायक इंजीनियरों की भर्ती करने जा रहे हैं। यानी यहाँ पर जैसे बोला गया है कि 500 असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी भरने वाला होगा, लेकिन दोस्तों इतनी संख्या में तो वैकेंसी यहाँ पर नहीं आएंगी। ये तीनों कंपनियों के लिए बात की, की गई है और लगभग 300 से लेके 300 भी काफ़ी ज़्यादा है मुझे लगता है। इतने बड़े लेवल पर अभी तक तो 15 के बाद से कभी ऐसी वैकेंसी देखने को नहीं मिली है। पद ज़रूर रिक्त हैं, काफ़ी ज़्यादा पद हैं, पर 500 के लगभग तो वैकेंसी नहीं आएंगी यहाँ पर। लगभग आप 200-300 के लगभग वैकेंसी यहाँ पर मान सकते हैं जो AE के लिए यहाँ पर होंगी। लेकिन इनका जो रिक्रूटमेंट होगा वो तीनों कंपनियों में होगा और गेट जो कि आपको पता है ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट होता है उसके बेस पर इसकी रैंक डायरेक्ट बनाई जाती है और उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा जो गेट की तैयारी कर रहे होंगे काफ़ी लंबे अरसे से और उनकी जो उनका कहीं सिलेक्शन यदि नहीं हुआ है तो वो यहाँ पर AE के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं जब उनका गेट का एग्ज़ाम का रिजल्ट आ जाएगा। ये डायरेक्ट गेट के स्कोर के बेसिस पर आपको जो परसेंटाइल होगा उसके बेस पर ही इनका सिलेक्शन हो जाएगा। तो इन पदों की बात कर रहे हैं और जैसा इस खबर में प्रकाशित हुआ है उसके हिसाब से तो असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी 500 आने वाली हैं जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के लिए होंगे। तो ये तो था इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी और अब हम बात करने वाले हैं इनके पैटर्न्स के बारे में। तो जैसा आपको पता है कि व्यापम का जो पेपर होता है वो 200 मार्क्स का हमारा पेपर होता है और उसमें आप देखेंगे कि 200 मार्क्स में आपका 100 तो यहाँ पर टेक्निकल होता है और 100 आपका नॉन टेक होता है। 100 नॉन टेक में से भी बहुत सारे इसमें पार्ट डिवाइड होते हैं, जैसे कि जी के हो गया आपका, जी के 15 नंबर का हो गया, जी एच हिस्ट्री के बारे में 15 नंबर का हो गया, है ना, इंग्लिश भी आती है इसमें 14 नंबर की, इसके बाद जनरल मैथ भी आती है 14 नंबर की, रीजनिंग भी आपको देखने को मिलेगी ये 14 नंबर की, जनरल साइंस भी देखने को मिलती है 14 नंबर की, और भी इसमें कंप्यूटर भी आपसे पूछा जाता है, तो ये कंप्यूटर के लिए भी आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए, वो भी 14 नंबर की। इन सभी नॉन टेक पोर्शन के ऊपर ही आपका व्यापम का जो sub engineer की vacancy आती है उसमें सिलेक्शन आपका इस पर डिपेंडेंट होता है। यदि आपने इनमें स्कोर यदि अच्छा कर लिया तो आपका सिलेक्शन के चांस काफ़ी अच्छे होते हैं और यदि आपका टेक्निकल भले ही आपका स्ट्रॉन्ग रहे उससे कोई मतलब नहीं पड़ता है, पर यदि आपका नॉन टेक इसमें ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा, जैसा कि मैं व्यापम के लिए बता रहा हूँ। वहीं यदि हम बात करें अपने MPEB या MP मध्य क्षेत्र, पूर्व क्षेत्र या पश्चिम क्षेत्र कंपनियों के लिए, यहाँ पर आपको पैटर्न थोड़ा अलग दिखाई पड़ता है। यहाँ आपको नेगेटिव वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगी और ये जो पेपर होता है ये एमपी ऑनलाइन के थ्रू होता है। इसका पैटर्न थोड़ा सा अलग होगा, हंड्रेड इसमें क्वेश्चन होंगे। यहाँ पर ये आपका तीन घंटे का पेपर है व्यापम वाला, और ये यहाँ पर आपका दो घंटे का पेपर होगा। दो घंटे के पेपर में इसमें अलग अलग पार्ट डिवाइड होते हैं। एक तो आपका टेक्निकल पोर्शन होगा जो 75 क्वेश्चन होंगे और 25 क्वेश्चन यहाँ पर नॉन टेक होंगे। यहाँ भी नॉन टेक काफ़ी ज़्यादा आपका मायने रखता है यदि आपका सिलेक्शन चाहिए है। और यहाँ जो 75 क्वेश्चन रहेंगे ये थोड़ा सा इनका लेवल अच्छा रहता है as compare to the Vyapam sub engineer. Vyapam sub engineer में नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा है वहाँ पर, इसलिए उनका जो स्तर है वो थोड़ा सा इजी रहता है। और जो व्यापम एमपी ऑनलाइन के थ्रू जो पेपर होगा इसमें जो JE के पेपर आए क्वेश्चन आएंगे 75 टेक्निकल के, वो थोड़े से अच्छे देखने को मिलते हैं। और 25 जो यहाँ पर रहेंगे इसमें सभी जैसे कि जीके, जीएस और इसमें जो करंट अफेयर है वो काफ़ी ज़्यादा मायने रखती है। इंदौर के जो पुराने पेपर मैंने इसमें भी अपलोड किए हुए हैं, बहुत सारे पेपर आप देख सकते हैं मध्य क्षेत्र, पश्चिम क्षेत्र और पूर्व क्षेत्र से, और उनके पैटर्न को आप समझ सकते हैं। पैटर्न के बाद अपनी तैयारी को जारी रख सकते हैं। ये आपके लिए काफ़ी अच्छा मौका होने वाला है क्योंकि इसके बाद बहुत सारे आप देख रहे होंगे कि दो हज़ार अठारह के बाद से तो कोई वैकेंसी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में आई ही नहीं है। तो 2018 के बाद से आपको ये मौका यदि मिलता है तो ज़रूर इसमें कोशिश कीजिए, अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा क्योंकि धीरे धीरे हर चीज़ आपको देखने को मिल रही होगी कि प्राइवेटाइज होने वाली है और होती जा रही है। तो आप इसको लास्ट मौका समझ के तैयारी रखें, अपना पूरा जोड़ लगाएं इसमें, जिससे कि आपको अच्छा निष्कर्ष यहाँ पर देखने को मिले। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश सरकार ने भी अब इकतीस परसेंट डी ए अप्रूव कर दिया है और पुरानी पेंशन को भी लेके यहाँ पर बात चल रही है। तो जल्द ही कुछ ना कुछ इन पर भी निष्कर्ष देखने को मिलेगा कि पुरानी पेंशन भी लागू होगी। तो एक सुरक्षित भविष्य के लिए आप देखेंगे कि गवर्नमेंट वैकेंसी इसके लिए काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पर लगे हुए रहते हैं। तो कोशिश मेरी यही रहेगी आप लोगों के लिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा स्कोर करें और जल्द ही इसमें सिलेक्शन लाने की कोशिश करें। यहाँ आप थोड़ा सा एक रिस्की, जैसा कि आप व्यापम में देखते हैं, व्यापम में तो नेगेटिव मार्किंग होती नहीं है, तो कुछ ऐसे लोग भी आपको देखने को मिलेंगे जिनसे उम्मीद नहीं थी उनका सिलेक्शन हो जाएगा। और यहाँ पर जो एमपी ऑनलाइन के थ्रू जो पेपर होता है इसमें थोड़ा सा वन फोर्थ जैसे नेगेटिव है, है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपकी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर ज़्यादा ना हो, उन्हीं क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें जिससे कि आपका आप श्योर हो कि ये आपका क्वेश्चन सही रहेगा। तो ये थी कुछ वैकेंसीज़ के बारे में जानकारी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों में सर्किल, आपके फ्रेंड सर्कल में शेयर करें और जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा ये लोगों को जानकारी मिल सके। और वीडियो पसंद आया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you. Engineer.